जैव विकास के सिद्धांत, इसमें लेमार्क को देखते हैं। लेमार्क का सिद्धांत 1809 में उनकी पुस्तक फिलॉसफी ऑफ जूलॉजी में प्रकाशित हुई। लेमार्कवाद सिद्धांत के अनुसार जीवों का शरीर एवं विभिन्न अंगों की वृद्धि उनके अंदर की शक्ति द्वारा होता है। इन जीवों पर वातावरणीय परिवर्तन का सीधा प्रभाव पड़ता है, जिसके कारण जीवों में विभिन्न अंगों का उपयोग बढ़ता घटता रहता है। अधिक उपयोग में आने वाले अंगों का विकास अधिक एवं कम उपयोग में आने वाले अंगों का विकास कम होने लगता है। इसे अंगों का कम या अधिक उपभोग का सिद्धांत भी कहते हैं। नए लक्षणों को उपार्जित लक्षण कहते हैं। उपार्जित लक्षणों एक्वायर्ड कैरेक्टर्स का अध्ययन को टोंटोलॉजी कहते हैं। उपार्जित लक्षण प्रजनन द्वारा नई पीढ़ी में चले जाते हैं। लेमार्क ने अपने सिद्धांत को समझाने के लिए जिराफ की गर्दन लंबी होने का उदाहरण दिया। जैव विकास परिकल्पना का पहला तर्कसंगत सिद्धांत फ्रांसीसी जीव वैज्ञानिक जीन बैप्टिस्टा डी लेमार्क ने प्रस्तुत किया था। अब डार्विनवाद को देखते हैं। चार्ल्स डार्विन इंग्लैंड के जैव विकासविद थे। इनके द्वारा प्रस्तुत विकासवाद या प्राकृतिकवाद कहा गया। इसकी व्याख्या उनकी पुस्तक प्राकृतिक चुनाव द्वारा जातियों की उत्पत्ति अठारह सौ उनसठ में छपी, ओरिजिन ऑफ लाइफ में। डार्विन को पुरावशेष का महानतम अन्वेषक कहा जाता है। चार्ल्स डार्विन ने 1831 में बीगल H A H M S नामक विश्व सर्वेक्षण जहाज पर पूरे विश्व का भ्रमण किया। डार्विनवाद के अनुसार सभी जीवों में प्रचुर संतानोत्पत्ति की क्षमता होती है। अंततः अधिक आबादी के कारण प्रत्येक जीवों को अपनी आवश्यकताओं को पूर्ति करने हेतु एक दूसरे जीवों से जीवन पर्यंत संघर्ष करना पड़ता है। ये संघर्ष सजातीय, अंतर्जातीय तथा पर्यावरणीय होते हैं। दो सजातीय जीव आपस में बिल्कुल समान नहीं होते हैं। जीवों में विभिन्नताएँ वातावरणीय दशाओं के अनुकूल होने पर वे बहुमुखी जीवन संघर्ष में सफल होते हैं। उपयोगी विभिन्नताएँ पीढ़ी दर पीढ़ी इकट्ठी होती रहती है और काफ़ी समय बाद उत्पन्न जीवधारियों के लक्षण मूल जीवधारियों से इतने भिन्न होते हैं कि एक नई जाति बन जाती है। डार्विन ने आर मैल्थस की पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ पॉपुलेशन को पढ़ा, जिसके कारण डार्विन पर गहरा प्रभाव हुआ।
डार्विन के प्रमुख बातें: विभिन्नता की सर्वव्यापकता, परागणन की तेज दर, भोजन और वास स्थान की कमी के कारण अस्तित्व के लिए संघर्ष, उपयोगी विभिन्नताएँ की वंशागति, ऐसी विभिन्नताएँ जिनमें अस्तित्व संघर्ष में सफलता मिलती है। डार्विन के सिद्धांत निम्नलिखित तथ्यों पर आधारित। पहला, जीवों में प्रचुर संतानोत्पत्ति, ओवर प्रोडक्शन। दूसरा, जीवन संघर्ष, स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस। तीसरा, विभिन्नताएँ और इसकी वंशागति, वेरिएशन एंड their inheritance. चौथा, योग्यतम की अतिजीविता या प्रकृति का चयन, सर्वाइवल ऑफ the fittest. अब नव डार्विनवाद को देखते हैं। डार्विन के पश्चात इनके समर्थक द्वारा डार्विनवाद को जीनवाद के ढांचे में ढाल दिया गया, जिन्हें नव डार्विनवाद कहा जाता है। इसके अनुसार नव डार्विनवाद के अनुसार किसी जाति पर कई कारकों का एक साथ प्रभाव पड़ता है, जिससे इस जाति से नई जाति बन जाती है। ये कारक है विविधता, उत्परिवर्तन, जनन और प्राकृतिक विरन। इस प्रकार नव डार्विनवाद के अनुसार जीन में साधारण परिवर्तन के परिणाम स्वरूप जीवों की नई जातियां बनती है, जिनमें जीन परिवर्तन के कारण विभिन्नताएँ बढ़ जाती हैं। वीज़मैन के चूहियों के ऊपर प्रयोग ने लैमार्कवाद को सबसे बड़ा धक्का दिया। विकासवाद का सिद्धांत, theory of evolution, Charles Darwin ने प्रतिपादित किया था।